Devakshar में आप सभी का स्वागत है। नमस्कार। आइए सुनते हैं Pravrajika Mokshaprana Mataji, जो कि Sri Sarada Math Dakhineswar Kolkata की द्वितीय अध्यक्षा माता जी थीं, उनके द्वारा लिखा हुआ एक प्रेरणादायी पत्र। श्री श्री रामकृष्ण शरणम। परम कल्याणीय, तुम्हारा पत्र समय से मिला और तुम्हारे द्वारा भेजे हुए आम भी मिले। आम बहुत ही उत्कृष्ट थे। हम सभी ने श्री श्री ठाकुर को निवेदित करके आम खाए। अच्छी चीज़ श्री ठाकुर को चढ़ाने से सभी को प्रसन्नता होती है, इसीलिए उन्हें चढ़ाए प्रसादी आम ने सभी को तृप्त किया। माँ जननी, तुम मेरी भी माँ जननी बनकर रहो। श्री श्री ठाकुर व श्री श्री माँ ने तुम्हें जिस दुर्लभ गुण उनके चरणों में समर्पित होने हेतु भक्ति विश्वास से पूर्ण किया है, उनकी कृपा से वह अधिकाधिक बढ़े, ऐसी मेरी प्रार्थना है। कल श्रीमद् भागवत पढ़ा, उसमें लिखा है, अन्य सभी धर्मों में भय भाव का समावेश है, परंतु भागवत धर्म में कोई भय नहीं है। अब प्रश्न यह है कि तो भागवत धर्म क्या है? वो है श्री ठाकुर में भक्ति। संसार में रहते हुए सब कार्य करो, परंतु मन को श्री श्री माँ के चरणों में समर्पित करो। ऐसा करने में यदि असुविधा हो तो केवल इष्ट मंत्र का स्मरण करो। भागवत में श्री कृष्ण के बाल लीला के वर्णन में बताया गया है कि माता यशोदा गृहस्थी के सभी कार्य करती थीं। रानी होकर भी दूध उबालना, मक्खन मथना सभी कार्य स्वयं करती थीं और साथ ही सर्वदा श्री कृष्ण का स्मरण मनन भी करती थीं। इसलिए भगवान ने जब उन्हें वर देना चाहा तो उन्होंने यही इच्छा व्यक्त की, इन्हीं हाथों से सर्वदा तुम्हारा काम कर सकूं और मुंह से तुम्हारा गुणगान। यही भागवत धर्म है। माँ, तुम गुरु की कृपा से ऐसा ही कर रही हो, और अधिक करती रहो, और अधिक करती रहो। श्री श्री ठाकुर की तुम पर असीम कृपा बनी रहे, यही प्रार्थना है। इति शुभान्युध्यायिनी मोक्ष प्राणा। आशा है यह पत्र आपको अच्छा लगा होगा। आप इससे अवश्य ही कुछ ना कुछ प्रेरणा पाएंगे। ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए Devakshar को सब्सक्राइब करें, मित्रों के साथ शेयर करें। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।